सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबा कर नोटिफिकेशन जरूर लीजे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं दफ्रंट किसी भी देश की अर्थ बेवस्था उसकी तरक्की और उसके विकास के लिए मेरू रज्जू का काम करती है रीड की हड़ी की तरह काम करती है जब ये कमजोर होती है तो देश कमजोर होता है आज वही स्थिती है अर्थबेवस्था गिरती जा रही है GDP गिरती जा रही है लेकिन हम बात करेंगे आपसे उस वक्त की जिस वक्त मनमोहन सिंग प्रधान मंतरी थे इस देश के 2014 से पहले और उस वक्त GDP गिरी थी विकास दर नीचे आई थी और जिस तरीके से सरकार पर हमले हुए जिस तरीके से मनमुहन सरकार पर हमले हुए जिसको विपक्ष ने उस वक्त के विपक्ष यानि बीजेपी ने मुद्दा बनाया और 2014 का चुनाव लड़ी जियां गिरती हुई जीडीपी बढ़ती हुई बेरुजगारी और आस्मान की तरह मुँ फैलाई महंगाई उस वक्त का गंभीर मुद्दा बनी थी और उसी को लेकर के बीजेपी चुनाव लड़ी थी और बीजेपी को लोगों ने प्रचंड बहुमत से सरकार बनवाया था एक आकड़े के अनुसार लगबग डेर लाक लोग प्रती सब्ता बेरुजगार हो रहा हैं महंगाई आस्मान पर है प्याज के दामा आप देख रहे हैं कि सौ से उपर पहुँच गया है सौ रुपए किलो से उपर ऐसे में ना सिर्व विपक्ष बलकि सरकार के अंदर या पार्टी के अंदर जो बीजेपी के लोग हैं उनके उनकी आवाज भी मुखर होने लगी है हम चार लोगों के बयान आपको सुनाएंगे आप खुद फैसला करिए सुनिए समझिए सबसे पहले आपको प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का उस वक्त का बयान सुनवाते हैं जिस वक्त वो प्रधान मंत्री नहीं थे उस वक्त मनमुहन सिंग प्रधान मंत्री थे और नरेंद्र मोदी मुख्य मंत्री हुआ करते थे गुजरात के पहले आप ये बयान सुनिए देश की विकास दर का जो फिगर आया है वो बहुत ही चिंताजनक है प्रदान मंत्री दो तिन महिने पहले जैपूर में आये थे प्रवासी भारती दिवस में और उन्होंने डंगे की चोट पे कहा था कि 7 परसंद विकास दर होगा अभी मार्च महिने में राजसाभा के अंदर उन्होंने कहा था 7 परसंद होगा यानि मार्च महिने तक अनुमान भी नहीं था दारत सरकार को कि क्या आलत होने वाए और कल जब पता चला कि इतना नीचे गिर गए देगे तीन बाते हैं जिसको कारण बड़ी चिंता का विशा बनता है एक विकास दर का इस परकार से नीचे गिरना दूसरा रुपिया तेजी से कमजोर हो जाना और तीसरा इंफलेशन इतनी तेजी से बढ़ना हो इस तीज चीजे ऐसी हैं जिसके लगता है कि पूरी स्थिती दावा डोर हो चुकी है सुना आपने मोदी जी किस तरीके से गिरते हुई अर्थब्योस्था जीडीपी और रुपए की कमजोर होने की मुद्दे को ले करके प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग पर निसाना अफ्राद रहे हैं आज कुल मिलाकर के इस्थिती वही है जो बाते उस वक्त नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं कमो बेस वही हालत इस वक्त देश की है अब आपको सुनवाते हैं एक ऐसे नेता की बात जो काफी मुखर हैं हर मुद्दे पर उनके अपने खुले विचार होते हैं सुब्रमन्यम स्वामी सुब्रमन्यम स्वामी ने हाल ही में एक दिन पहले एक मीडिया को दिये गए एक इंटर्विव में साफ तोर पे ये सजक किया है चिताया है कि जिस तरीके से ये अर्थ व्योस्था गिर रही है जिस तरीके से जीडीपी गिर रही है बेरुजगारी जिस तरीके से बढ़ती जा रही है अगर हालात यही रही तो राम मंदर का मुद्धा भी सरकार को बचा नहीं पाएगा आने वाले चुनाओं में में नुकसान जहिलना पड़ सकता है अब आपको सुनवाते हैं सत्पाल मलिक का वो बयान जो उन्होंने गोवा में दिया किस तरीके से उन्होंने बिना कुछ कहे सरकार पर निसाना साधा है सुनी कि हिंदुस्तान में सिर्फ वो नहीं हो रहा है जो दिखाया जा रहा है बहु पैक जिसको बोलते हैं किसी ने इजाद किया होगा बहुत बढ़िया चीज है उसको लटका के हजारों हजार लड़का पैदल घूमता रहता है अपने रोजी की तलाश में उसको हम कोई बढ़िया नोक बढ़िया रोजी गरंटी नहीं कर सकते हैं सुना आप ले जो बात belongs भी एक बड़ा मुद्दा बनी हुई है और अब आपको सुनवाते हैं राजिसभा में विपक्ष में बीएसपी के जो सांसद है सतीश चंद्रमिस्रा उन्होंने किस तरीके से सरकार पर निशाना साधा है किस तरीके से मोधी सरकार पर निशाना साधते हैं उन्होंने साफ तोर पर ये कहा कि जिस तरीके से ये सरकार काम कर रही है अर्थ बेऊस्था को लेकर कि जिस तरीके से उदासीन बनी हुई है बैंक जिस तरीके से मर्च किये जा रहे हैं उस तर ये हालत जो है वो आने वाले समय में गंभीर होनी है और आपका भविश्य इस से काफी प्रभावित होने वाला है सुनिए आज हमारी कैसी स्थिती देश की होगा economic slowdown की बात हम लोग कर रहे है economic slowdown actually है तभी तो इस पे चर्चा हो रही है और ये जो सत्ता पक्ष है ये भी मान रहे हैं कि economic कामिक स्लोडाउन है उस पे ये ब्लेम गेम खेलना की यूपिये ने शुरुआत की उसले वज़े से शुरू हुआ या पूरी दुनिया में आज स्लोडाउन हो गया है इसलिए हम भी स्लोडाउन कर रहे हैं आप अपने आंकड़े दीजे आप ये बताईए कि आप क्या कर रहे हैं आज आपके स्लोडाउन इस कंट्री के बारे में आज जो हम लोग देख रहे हैं कि सारे आप एक एक करके PSU's को बेचने की बात कर रहे हैं बेचने का असर क्या हो रहा है क्यों क्यों बेच रहे हैं आप ये तो शायद रीजन बताने ही पड़ेगा आज Finance Minister साब को कि आज आज इन PSU's को एक के बाद एक सारे PSU's जो इतनी मुश्किलों से बने थे और जो पबलिक सेक्टर हैं जहां पर की शरूल का, शरूल ट्राइब्स, बैकवर्ड क्लास इन सबके रिजर्वेशन होते हैं एक फिक्स्ट इंप्लॉइमेंट का एक सोर्स होता है उसको आप आज खतम कर रहे हैं तो हम ये क्यों न मालने कि जैसे इस्ट इंडिया कंपनी एक बार यहां आई थी उसने टेक ओवर कर लिया पूरे हिंदुस्तान को, अपने बिजनस के ही थू किया था, आज दो तीन आपके इंडेस्ट्रिलिस्ट हैं, वो इस्ट इंडिया कंपनी की तरह है वो चाहेंगे तो एक्रिकल्चर चले गाएं, वो अबर डिसाइड करेंगे, आप नहीं डिसाइड करेंगे, ना हम लोग डिसाइड करेंगे, तो ऐसी ग्रेव सिचुएशन पे आज इस देश को हम लोग लाने के लिए आज आ गए हैं, तो इसके लिए कुछ सोचना पड़ करने की बात करें, आज बैंक्स जो हैं, आपके बंद हो रहे हैं, बैंक्स में पैसा आपके पास है, बैंक इंट्रेस्ट देता है, बैंक से कोई करजा नहीं ले रहा है, करजा नहीं ले रहा है, तो उनको इंट्रेस्ट मिल नहीं रहा है, यह बैंक भी बंद हो रहे हैं, ब कि इंडस्ट्री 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 इंड चारो देश के ऐसे लोग हैं जो एक प्रधान मंतरी आज के डेट में हैं, एक मुखर नेता हैं, एक गवर्नर हैं और एक विपक्ष के बड़े नेता के तौर पे जाने जाते हैं। चारो बुद्धी जीवी हैं और ये चारो बुद्धी जीवी जिस मुद्धे को ले करके बात कर रहे हैं, जिस अर्थ बेवस्था और बढ़ती बेरोजगारी और बढ़ती हुई महगाई की बात कर रहे हैं, उस दिशा में आज के दिन में सरकार क्या कर रही हैं, ये आप आप सोचिए समझे और फैसला लीजिए धन्यवाद जो झाल को उन्यवाद झाल